प्रिय विद्यार्थियों, आज ई व्याख्यान के अंतर्गत हम कबीरदास जी एक महान समाज सुधारक थे, इस विषय पर चर्चा करेंगे। कबीरदास जी ज्ञान मार्गी शाखा में सर्वप्रमुख और प्रतिनिधि कवि के रूप में विख्यात हैं। इनका जन्म कितना ही विवादास्पद क्यों न हो, पर यह बात तय है कि इनका भरण पोषण एक मुस्लिम परिवार में ही हुआ था। अतः इन्हें मुसलमान भक्त कवि के रूप में भी स्वीकार किया जा सकता है। कबीरदास रामानंद के शिष्य थे और बचपन से ही इन पर हिंदू धर्म के संस्कारों और भावों का पूर्ण प्रभाव था। कबीरदास जी की स्वीकारोक्ति भी है, काशी में हम प्रगट भये रामानंद चिताए। कबीरदास हिंदू और मुसलमान दोनों को एक ही पिता की संतान स्वीकार करते थे। उन्होंने कभी इसमें कोई भेदभाव नहीं किया और उनकी कविताएँ भी इसका जीवंत प्रमाण है। संत कवि कबीरदास जी ने आत्मिक उपासना अर्थात मन की पूजा पर विश्वास करना ये मानते थे। मध्यकाल के क्रांति पुरुष होने के कारण इन्होंने समाज के भीतरी और बाहरी दोनों पक्षों को अपने आक्रमण का निशाना बनाया। इन सभी कारणों से ये एक बड़े समाज सुधारक के रूप में माने जाते हैं। यूँ तो भारत का संत साहित्य हमारी परंपरा की अनुपम निधि है। इसमें तत्कालीन समाज के अंतर्द्वंद्वों का संपूर्ण इतिहास निहित है।
कबीर के काव्य में भी समाज का प्रतिबिंब झलकता है। उनका साहित्य समाज की मांग थी। वे व्यक्ति और समाज दोनों के ही सुधारक थे। आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी का विचार है कि कबीरदास बहुत कुछ को अस्वीकार करने का अपार साहस लेकर के अवतीर्ण हुए थे। उन्होंने आजीवन संप्रदायवाद, बाह्याचार और बाहरी भेदभाव पर कठोरतम आघात किया था। हिंदू और मुसलमानों में एकता पर बल। कबीर ने हिंदू और मुस्लिम एकता पर हमेशा ही विशेष बल दिया। उन्होंने देखा कि हिंदू और मुसलमान परस्पर संघर्ष कर रहे थे। साथ ही वे अपने ही संप्रदाय में छोटे बड़े के नाम पर आपस में लड़ते रहते थे। मुसलमान काबा, मस्जिद, पीर, पैगंबर के नाम पर आपस में एक दूसरे को छोटा बड़ा समझते थे। हिंदू भी जाति पाति ऊंच नीच की भावनाओं में पूरी तरह से डूबे हुए थे। ऐसे भीषण समय में कबीर ने एक सच्चे समाज सुधारक की भांति इस परिस्थिति का बारीकी से अवलोकन किया और स्पष्ट किया कि ईश्वर को प्राप्त करने का एकमात्र उपाय मन की पवित्रता है। उन्होंने पूरी शक्ति और निर्भीकता के साथ समस्त बाह्य आचारों का विरोध किया और मूर्ति पूजा, तीर्थाटन, हज, नमाज़ आदि को व्यर्थ बताया। उदाहरण के रूप में देखा जा सकता है, पूजा, सेवा, नेम, व्रत, गुड़ियन कासा खेल, जब लग प्यू पर से नहीं, तब लग संशय मेल।
कबीर ने हिंदू और मुसलमानों के बीच के भेदभाव की तीव्र शब्दों में निंदा की। उन्होंने अनुभव किया कि हिंदू और मुसलमानों की उपासना पद्धतियों ने दोनों को अलग अलग कर रखा है। इसलिए उन्होंने दोनों की कटु आलोचना की। हिंदुओं से तो उन्होंने कहा, पाहन पूजे हरि मिले तो मैं पूजू पहाड़, ताते ये चाकी भली पीस खाए संसार। इसी क्रम में मुसलमानों से कहा, काकर पाथर ज़ोर के मस्जिद लई बनाए, ताचड़े मुल्ला बाग दे क्या बहरा हुआ खुदा है। वास्तव में कबीर इस भेदभाव को मिटाकर दोनों के बीच सामंजस्य और मेल स्थापित कराना चाहते थे। समाज सुधार की बलवती आकांक्षा उन्हें सदैव आंदोलित आंदोलित करती रही। आडम बाह्य आडंबरों का विरोध। कबीर ने बाह्य आडंबरों को और मिथ्या विश्वासों का कड़ा विरोध किया। साधु सन्यासियों द्वारा बाल मुंडाने, बाल बढ़ाने, गेरुआ वस्त्र पहनने, नग्न रहने आदि की क्रियाओं पर कबीर ने तीव्र व्यंग किए हैं। बार बार बाल मुड़ाने वालों से कबीर ने कहा, केसन कहा बिगाड़िया, जो मूड़े सो बार, मन को कहा न मुड़िए, जामे विषय विकार। माला फेरते समय मन को एकाग्र न करने वाले प्राणियों पर कबीर ने व्यंग बहुत ही सटीक किया। माला फेरत जुग गया गया न मन का फेर, कर का मन का डारी दे, मन का मन का फेर। कबीरदास जी हिंदू और मुसलमान दोनों की तीर्थ यात्रा को व्यर्थ बताया और मन की शुद्धता तथा विचारों की पवित्रता पर ज़ोर दिया। कथनी और करनी में साम्य। कबीरदास जी का विश्वास था कि जो कहो उसे पूरा करो और जितना कार्य करो उससे अधिक का वर्णन न करो। कथनी और करनी दोनों एक होनी चाहिए। इसलिए कथनी और करनी में भेद रखने वालों के भी उन्होंने भेद रखने वालों का भी उन्होंने घोर विरोध किया। कथनी मीठी खांडसी, करनी विष की लोय। कथनी तज करनी करे, विष ते अमृत होय। हिंसा का विरोध। कबीर हिंसा के घोर विरोधी थे। वे अहिंसा को ही परम धर्म स्वीकार करते थे। उदाहरणार्थ, बकरी पाती खात है ताकि काढ़ी खाल। जेनर बकरी खात है तिनको कौन हवाल। संत और असंत का भेद। कबीर का विचार है कि इस संसार में संत और असंत की पहचान बहुत कठिन हो गई है। उनके विचार से तो संत वही है जिसकी कोई जाति नहीं है। संत के हृदय में ज्ञान का प्रकाश व्याप्त रहता है। संत अपनी सज्जनता कभी नहीं छोड़ता। उदाहरण के रूप में देख सकते हैं, संत न छोड़े संत ही, कोटिक मिले असंत। मलय भुवंगई बेदिया, शीतलता न तजंत। वास्तव में संत वही है जो दूसरों की विपत्ति में काम आता है, जो दूसरों की हमेशा मदद करने के लिए तत्पर रहता है। कबीरा संगत साधु की, हरे और की व्याधि। संगत बुरी असाधु की आठों पहर उपाधि। इस प्रकार कबीरदास ने जीवन पर्यंत अपनी अटपटी और सधुक्कड़ी भाषा में उत्तर भारत की जनता को शिक्षा दी। उन्होंने उनके अंदर ज्ञान का प्रकाश भरा, अज्ञानता के अंधकार को दूर करने का भरसक प्रयास किया। सबको उचित मार्गदर्शन कराया। वे सुकरात के समान कड़वी बातें कहते थे। उनका विद्रोही स्वर तत्कालीन शासन व्यवस्था और सामाजिक व्यवस्था पर तीव्रतम आघात करता था।
एक विशेष बात जो दिखाई देती है वो ये कि कबीर का दृष्टिकोण पर उपदेश कुशल बहुतेरे का नहीं था। वे आचरण और मन की शुद्धता और पवित्रता में ही विश्वास करते थे। समाज को सुधारने से पहले वे व्यक्ति को सुधारना चाहते थे, क्योंकि समाज का निर्माण व्यक्ति करता है और व्यक्ति यदि सही होगा, सुधरा हुआ होगा तो समाज अपने आप सुधर जाएगा। इस कारण कबीर ने समाज की अपेक्षा व्यक्ति के सुधार पर अधिक बल दिया। धन्यवाद।